Hello friends, welcome to Ps Art. I am Leena Jain. For learning Photoshop from basics to advanced, please subscribe to this channel and press the bell icon to get daily videos.
आज का हमारा टॉपिक है how to make digital marketing agency visiting card in Photoshop. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फाइल मेन्यू में जाना है, न्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे विड्थ 3.5, हाइट 2 रखना है, इंच में ही रखेंगे, रिजोल्यूशन 300 रखेंगे, colour mode RGB colour selected है, बैकग्राउंड कंटेंट्स व्हाइट सिलेक्टेड है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब इसे स्क्रीन में फिट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए 0 की प्रेस करेंगे। अब हमें यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट करना है, तो इसके लिए यहाँ से रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट करना है। अब हमें इस रेक्टेंगल में ग्रे कलर फिल करना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और अब यहाँ पे हैश कोड टाइप कर लेंगे 1D 1D 1D। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे और अब एंटर की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें रेक्टेंगल यहाँ बॉटम में भी चाहिए, तो हम इसकी डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे। तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है। आप देख सकते हैं ये डुप्लीकेट लेयर बन गई। और अब कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ बॉटम में सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें इन तीनों लेयर को मर्ज करना है, तो इन तीनों लेयर को सिलेक्ट कर लेंगे पहले। तो मैं यहाँ पे शिफ्ट की को होल्ड करते हुए बैकग्राउंड वाली लेयर पे क्लिक करूंगी। आप देख सकते हैं ये तीनों लेयर सिलेक्ट हो गई। अब इन्हें मर्ज करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए ई की प्रेस करेंगे। अब ये तीनों लेयर मर्ज हो गई, आप देख सकते हैं। अब हमें यहाँ पे सिलेक्शन बनाना है, तो यहाँ से रेक्टेंगुलर मार्की टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे सिलेक्शन बना लेंगे। सिलेक्शन अगर छोटा या बड़ा बन जाए तो उसे बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सेलेक्ट मेन्यू में जाना है और यहाँ से ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन इसे सेलेक्ट करना है। अब हम सिलेक्शन को थोड़ा बढ़ा लेंगे। इसके बाद इसके अंदर राइट क्लिक करना है और यहाँ से स्क्यू का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और फिर लेफ्ट टॉप कॉर्नर को राइट की तरफ ड्रैग करना है थोड़ा सा, और लेफ्ट बॉटम कॉर्नर को लेफ्ट की तरफ ड्रैग करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें सिलेक्शन के अंदर राइट क्लिक करना है और यहाँ से लेयर वाया कॉपी इसे सेलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं हमने जितने पार्ट का सिलेक्शन बनाया था उसकी यहाँ पे डुप्लीकेट लेयर बन गई है, लेयर 1 करके। अब हमें लेयर 1 पे राइट क्लिक करना है, ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाना है और यहाँ पे ड्रॉप शेडो का जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करना है। ब्लेंड मोड मल्टीप्लाई रखेंगे, कलर ब्लैक रखना है। इसका हैश कोड आप देख सकते हैं 60 है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। ओपेसिटी 75% रखेंगे, यूज ग्लोबल लाइट को अनचेक करना है और एंगल यहाँ पे 0 डिग्री कर लेंगे और डिस्टेंस यहाँ पे 10 पिक्सल करना है।
स्प्रेड वैल्यू 0% रखेंगे और साइज यहाँ पे 15 पिक्सल कर लेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। अब हमें इसकी डुप्लीकेट लेयर बनानी है तो कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं डुप्लीकेट लेयर बन गई। अब हम कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। ये इस तरह से सेट करने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब लेयर 1 कॉपी करके जो लेयर है इसमें हमें दूसरा कलर फिल करना है। तो हम पहले इस पे सिलेक्शन बना लेंगे। तो हमें इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए लेयर 1 कॉपी वाली जो लेयर है इसके थंबनेल पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं सिलेक्शन बन गया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे फोरग्राउंड कलर जो भी आपको रखना है वो सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे हैश कोड टाइप कर लूंगी 518413। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब इसमें ग्रीन कलर फिल करने के लिए ऑल्ट की को होल्ड करते हुए बैक स्पेस की प्रेस करना है और फिर इसे डिसेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए डी की प्रेस करेंगे। अब हमें इसकी फिर से डुप्लीकेट लेयर बनानी है तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब एक और डुप्लीकेट लेयर बनाएंगे तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। ये इस तरह से सेट करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे एक रेक्टेंगल बनाना है तो इसके लिए यहाँ से रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे रेक्टेंगल बना लेंगे। और अब रेक्टेंगल 1 करके जो लेयर है इसे ड्रैग करेंगे और लेयर 1 के नीचे लाके इसे ड्रॉप करना है और फिर टॉप पे जो लेयर है इसे सेलेक्ट करना है और फिर रेक्टेंगल टूल है वहां पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से कस्टम शेप टूल इसे सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से फोन का आइकन सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और अब यहाँ पे आइकन क्रिएट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और व्हाइट कलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मेल का आइकन सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे और फिर यहाँ पे क्रिएट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से वेब का आइकन सिलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और अब यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे लोकेशन का आइकन सेट करना है तो यहाँ फोल्डर से इसे ड्रैग करेंगे और यहाँ फोटोशॉप में लाके इसे ड्रॉप करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें इसमें भी व्हाइट कलर फिल करना है तो आइकन वाली जो लेयर है इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से रेस्टराइज लेयर इसे सेलेक्ट करना है। अब हमें इस पे सिलेक्शन बनाना है तो कंट्रोल की को होल्ड करते हुए आइकन वाले थंबनेल पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं सिलेक्शन बन गया। अब हमें इसमें व्हाइट कलर फिल करना है, तो आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में व्हाइट कलर सेट है मेरा ऑलरेडी। अगर आपका नहीं है तो आपको यहाँ पे हैश कोड टाइप करना है 6F। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। अब इसमें व्हाइट कलर फिल करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए बैक स्पेस की प्रेस करना है और इसे डिसेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए डी की प्रेस करेंगे। और अब इसकी साइज कम करनी है तो कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और फिर ऑल्ट और शिफ्ट की को होल्ड करते हुए कॉर्नर से ड्रैग करेंगे अंदर की तरफ और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर शिफ्ट की को होल्ड करते हुए शेप 1 पे क्लिक करेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इन्हें थोड़ा सा नीचे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करना है, तो इसके लिए यहाँ से टाइप टूल सिलेक्ट करना है। फॉन्ट आप देख सकते हैं मॉन्टसेराट करके जो फॉन्ट है वो यूज कर रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी फॉन्ट यूज कर सकते हैं। तो जो भी फॉन्ट आपको यूज करना है उसे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे रेगुलर की जगह बोल्ड सिलेक्ट कर लेंगे और टेक्स्ट की साइज यहाँ से 8 सिलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कंपनी का कॉन्टेक्ट नंबर टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें टेक्स्ट का कलर व्हाइट रखना है, तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और व्हाइट कलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसका हैश कोड आप देख सकते हैं 6F है। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ईमेल एड्रेस टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वेबसाइट का URL type करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे एड्रेस टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नाम टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें टेक्स्ट की साइज बढ़ानी है तो यहाँ पे क्लिक करना है और 10 pt select कर लेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डेजिग्नेशन टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें टेक्स्ट की साइज कम करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और 7 pt select कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और रेगुलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं हमारे विजिटिंग कार्ड का फ्रंट साइड डिजाइन हो गया है। अब हम इसका बैक साइड डिजाइन करेंगे। तो इसके लिए फाइल मेन्यू में जाना है, न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे वेट 3.5, हाइट 2 रखेंगे, इंच में ही रखना है, रिजोल्यूशन 300 रखेंगे, colour mode RGB colour selected है, बैकग्राउंड कंटेंट्स व्हाइट सिलेक्टेड है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब इसे स्क्रीन में फिट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए 0 की प्रेस करना है। अब हमें यहाँ बैकग्राउंड में वो सेम डिजाइन चाहिए जो कि हमने फ्रंट में बनाई थी, तो हम इसे यहीं से उठा लेंगे। तो यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से बैकग्राउंड वाली लेयर को सिलेक्ट कर लेंगे और फिर मूव टूल सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। अब हमें इसे दूसरे टैब में ले जाना है, तो इसके लिए ऑल्ट की को होल्ड करते हुए इसे यहाँ से ड्रैग करना है और फिर दूसरे टैब में होल्ड करेंगे और फिर शिफ्ट की को होल्ड करते हुए यहाँ पे ड्रॉप करना है। अब हमें यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट करना है, तो इसके लिए कस्टम शेप टूल है, वहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें इसकी डुप्लीकेट लेयर बनानी है, तो कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं डुप्लीकेट लेयर बन गई। और अब कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब कंट्रोल की को होल्ड करते हुए रेक्टेंगल 1 पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं दोनों लेयर सिलेक्ट हो गई। अब हम कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और फिर इसके अंदर राइट क्लिक करना है और यहाँ से स्क्यू का ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे और फिर टॉप राइट कॉर्नर को राइट की तरफ ड्रैग करना है और बॉटम लेफ्ट कॉर्नर को लेफ्ट की तरफ ड्रैग करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब रेक्टेंगल 1 करके जो लेयर है इसे सेलेक्ट करना है और फिर रेक्टेंगल 1 पे राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाएंगे और यहाँ पे ड्रॉप शेडो का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। ब्लेंड मोड मल्टीप्लाई रखना है, कलर ब्लैक रखना है, इसका हैश कोड आप देख सकते हैं 60 है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है और ओपेसिटी 75% रखना है। यूज ग्लोबल लाइट को अनचेक करेंगे और एंगल 120 डिग्री रखेंगे और डिस्टेंस यहाँ पे 10 पिक्सल कर लेंगे। स्प्रेड वैल्यू 0% रखना है और साइज यहाँ पे 15 पिक्सल कर लेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट में शेडो आ रही है लेकिन लेफ्ट में नहीं आ रही है, तो इसके लिए हम इसकी डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करूंगी। आप देख सकते हैं डुप्लीकेट लेयर बन गई। अब हम ड्रॉप शेडो पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे एंगल चेंज कर लेंगे, 0 डिग्री कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ लेफ्ट में भी शेडो शो हो रही है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है और अब रेक्टेंगल 1 कॉपी करके जो लेयर है इसे सेलेक्ट कर लेंगे और फिर इस पर राइट क्लिक करना है, ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाएंगे और फिर ड्रॉप शेडो का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे।
ब्लेंड मोड मल्टीप्लाई रखेंगे, कलर ब्लैक रखना है, ओपेसिटी 75% रखेंगे, यूज ग्लोबल लाइट को अनचेक करेंगे, एंगल 120 डिग्री रखेंगे, डिस्टेंस 10 पिक्सल करना है, स्प्रेड वैल्यू 0% रखेंगे और साइज यहाँ पे 15 पिक्सल कर लेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब हमें इसमें भी लेफ्ट में शेडो चाहिए तो इसकी डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे। तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है। आप देख सकते हैं डुप्लीकेट लेयर बन गई। और अब इसके ड्रॉप शेडो पे डबल क्लिक करना है और यहाँ पे एंगल चेंज कर लेंगे, 0 डिग्री सेट कर लेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे लोगो सेट करना है तो रेक्टेंगल टूल है वहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से कस्टम शेप टूल इसे सेलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से शेप सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे ये वाला शेप सेलेक्ट कर लूंगी। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे और अब यहाँ पे शेप क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं लोगो की जगह इस शेप का यूज कर रही हूँ। अब हमें इसमें व्हाइट कलर फिल करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और व्हाइट कलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करना है तो इसके लिए यहाँ से टाइप टूल सिलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको कंपनी का नाम टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें टेक्स्ट की साइज बढ़ानी है तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से 10 pt select कर लेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से बोल्ड सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे टैगलाइन टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें टेक्स्ट की साइज कम करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से 7 pt select कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और रेगुलर सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे विजिटिंग कार्ड का बैक साइड भी डिजाइन हो चुका है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही।
So friends, I hope you like this video. If you are a new visitor, then please subscribe to this channel and press the bell icon.